सो हेलो एवरीवन, तो welcome to the first lecture of FRB, that is free revision batch. तो आज से हम लोग का FRB स्टार्ट हो रहा है और जिन लोगों को नहीं पता FRB में हम लोग करने क्या वाले हैं, तो FRB में हम लोग एक वीक में एक सब्जेक्ट को पूरी तरह से कवर करने वाले हैं, ठीक है। मंडे टू सैटरडे हम लोग के लेक्चर्स रहेंगे, ठीक है। मंडे टू सैटरडे सिर्फ हम लेक्चर्स करने वाले हैं, दैट इज़ टॉपिक वाइज। जैसे कि आज हम लोग इस वीक में हम लोग बायोलॉजी को टारगेट करने वाले हैं और बायोलॉजी में जो हमारा फर्स्ट टॉपिक आज रहने वाला है दैट विल बी सेल। और इसको हम कैसे करने वाले हैं, इसको हम करने वाले हैं Mind maps से, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी चीज़ें, ठीक है। और ये <laughs> बैकग्राउंड नॉइज़, जैसे कि अभी आपको ये प्यारी चिड़िया की आवाज़ जो है आ सकती है थोड़ी बहुत, तो वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करिएगा। बाकी तो आपको और कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इस लेक्चर में और ना ही बायोलॉजी में at the end, because at the end that is Sunday को हम करने वाले पूरा वन शॉट। वन शॉट का मतलब ये है कि हम टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस के थ्रू कंप्लीट बायोलॉजी का रिवीजन मतलब एक साथ करने वाले हैं, तो उससे आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और एक बारी में सारे रिवीजन हो जाएगा सारी चीज़ों का जो हम लोग मंडे टू सैटरडे यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं। एंड वन थिंग कि ये जो आपको Mind मैप है, और जैसे कि मैंने इस अनाउंसमेंट वीडियो में आपको पहले ही बताया था कि जितनी भी चीज़ें हैं यहाँ पे सारी चीज़ें आपके लिए फ्री ही रहेंगी। दैट मीन्स कि ये लेक्चर भी आपका यूट्यूब पे ही रहेगा और ऐसा नहीं है कि मतलब कुछ टाइम के लिए रहेगा एंड then नहीं, क्योंकि वो जो मैं करता हूँ प्राइवेट वो बैच की वीडियोज़ होती हैं, ठीक है। ये भी बैच ही एक तरह से, लेकिन ये जैसे मैंने बताया था Free Revision Batch नाम में ही है। एंड ये जो आपका पूरा Mind मैप है जो यहाँ पे आप देख सकते हो, जिसके थ्रू आप बहुत ही इफेक्टिव तरीके से रिवीजन खुद से भी कर सकते हो बाद में। जैसे फॉर एग्जांपल आपका एग्ज़ाम है, ठीक है, और आपको सेल टॉपिक रिवाइज करना है, तो आपने Mind मैप खोला, एक ही पर्टिकुलर पिक्चर में, एक ही पर्टिकुलर पिक में आपको सब कुछ मिल जाएगा। That is parts of cell, cell organelle, cell division, ये सारी चीज़ें हम लोग इस पर्टिकुलर लेक्चर में कवर करने वाले हैं। उतना डिटेल से तो नहीं करेंगे, ठीक है, जितना हम लोगों ने लेक्चर में किया था, लेकिन हाँ सारी चीज़ें एक एक चीज़ एक एक कोना हम रिवाइज़ कर लेंगे। और इस तरह से मैं आपका रिवीजन कराऊंगा कि अगर भाई किसी को नहीं भी चीज़ें आती हैं तो भी उसको चीज़ें समझ में आएँ, ठीक है। ये आपको Mind मैप वहाँ पे मिल जाएगा। एंड संडे के दिन आप लोगों का टेस्ट भी होगा इसी पर्टिकुलर टॉपिक सेल का नहीं, सिर्फ पूरी बायोलॉजी का। हंड्रेड क्वेश्चंस तो हम लोग करेंगे ही, ठीक है, यूट्यूब पे। उसके अलावा आपको सौ जो भी कुछ क्वेश्चंस का जो टेस्ट होता है, जो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस का आपका जो टेस्ट होता है संडे के दिन, वो अभी मिक्स्ड फॉर्मेट में हो रहा है। तो अभी वो सिर्फ आपको पता है कि फ्रॉम दिस वीक ऑनवर्ड्स अभी आपका वो जो भी हम लोग सब्जेक्ट कवर करेंगे उसी का टेस्ट होगा संडे को, ठीक है। एंड अपना फीडबैक ज़रूर शेयर किए, अ, करिएगा, because इन कुछ नए औजारों के साथ मेरा भी ये पहली बार ही, अ, मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो इस वजह से अगर कुछ आपको, अ, इस तरह का वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, सिवाय थोड़ा सा हो सकता है कभी-कभी बैकग्राउंड नॉइज़ जैसे कि चिड़ियों की आवाज़ इस तरह से आ जाए, तो वो तो खैर आपको एंजॉय करना चाहिए। वो तो मैंने चिड़ियों को यहाँ पे <laughs> इम्प्लांट कर रखा है, वो इस वीडियो की शोभा बढ़ाएंगी और, है ना। बाकी अगर कुछ हॉर्न वगैरह की आवाज़ आ जाए तो उसके लिए मैं पहले ही आपसे माफ़ी चाहता हूँ, ठीक है। उस पर फोकस ना करके लेक्चर पे फोकस करिएगा तो ज़्यादा फोकस कर पाएंगे और बाकी के नॉइज़ भी आपको नहीं आएंगे। ये तो स्टार्ट करते हैं विद द डेफिनेशन ऑनवर्ड्स। तो यहाँ से डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो डेफिनेशन की स्पेलिंग ही गलत है, कोई बात नहीं, जो आपको Mind मैप मिलेगा उस पर सब कुछ है। स्पेलिंग अगर कुछ एक दो, दो जगह अगर कुछ करेक्शन की नीड होगी तो मैं करेक्शन करके ही अपलोड कर दूंगा। कहाँ पे? टेलीग्राम पे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम से आप इन सबको डाउनलोड कर सकते हैं। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सेल की definition. But before that cell की स्टडी को क्या बोलते हैं अगर आपसे पूछ ले तो सेल की स्टडी को हम बोलते हैं साइटोलॉजी। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। साइटो जो है ये रूट वर्ड हम यूज़ करते हैं किसके लिए? ये रूट वर्ड हम यूज़ करते हैं सेल के लिए, और लॉजी आप जानते हैं स्टडी, तो cytology is the study of cell. अभी आ जाते हैं डेफिनेशन पे। डेफिनेशन इसकी ये, these are the building blocks of life. Building blocks यानी कि, और ये फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ यानी जीवन की मौलिक इकाई है। अब बिल्डिंग ब्लॉक कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल हमारी कोई बिल्डिंग बनती है तो बिल्डिंग कैसे बनती है? कोई घर हो गया, कोई भी बिल्डिंग हो गई, कुछ भी, तो वो ईंटों से मिलके बनता है, है ना, ईंटों से, ब्रिक से मिलके बनता है। तो उस ब्रिक को आप कंपेयर कर सकते हैं किससे? सेल से। यानी कि जो भी कोई ऑर्गेनिज्म है, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, चाहे हम ह्यूमंस हो गए, चाहे एनिमल्स हो गए, चाहे प्लांट्स हो गए, वैसे हम ह्यूमंस भी एनिमल्स की कैटेगरी में ही आते हैं, हम plant and animal kingdom chapter में इसको पढ़ेंगे। And these are the structural और functional basis of life, यानी कि जो लाइफ है वो इनके बिना पॉसिबल नहीं है। यानी कि एक तरह से हम बोल सकते हैं कि वही है कि जीवन की एक मौलिक इकाई है। अब आते हैं कि डिस्कवरीज पे। तो डिस्कवरीज वाले कंपोनेंट में हम लोग पढ़ने वाले हैं कई सारी डिस्कवरीज, जैसे कि डेड सेल की डिस्कवरी, लिविंग सेल की डिस्कवरी, और भी काफ़ी सारी डिस्कवरीज हैं। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें तो जो सेल की डिस्कवरी करी थी वो करी थी रॉबर्ट हुक ने इन द ईयर 1665। ये आपको ईयर भी याद होने चाहिए बिकॉज ये भी पूछता है। तो 1665 में रॉबर्ट हुक ने डिस्कवरी करी थी सेल की, बट ये जो सेल की डिस्कवरी करी थी it was a dead cell, ये मृत कोशिका थी। किसमें करी थी? कॉर्क। कॉर्क आप ऐसे समझ लो ये लकड़ी का टुकड़ा है, है ना। जब आपने कभी बॉटल अगर खोली होगी <laughs> तो यहाँ पे आपको एक कॉर्क लगा हुआ होगा, एक लकड़ी का टुकड़ा लगा रहता है, उसी को बोलते हैं कॉर्क, ठीक है। एंड इसीलिए इनको फादर ऑफ साइटोलॉजी भी बोलते हैं, यानी कि जो सेल है उसके फादर इनको बोलते हैं बिकॉज इन्होंने ही सबसे पहले सेल की डिस्कवरी करी थी। तो सेल की स्टडी के फादर जो हम बोल देते हैं वो रॉबर्ट हुक को बोल देते हैं। इसके बाद इन द ईयर 1674, 1665 में तो खोज हुई थी किसकी? डेड सेल की। 1674 में एंटनी, ये ठीक है एटॉमिक नहीं होगा, ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा, Antony von Leeuwenhoek. Antony von Leeuwenhoek ने पॉन्ड वाटर में लिविंग सेल की डिस्कवरी करी थी। पॉन्ड वाटर में उन्होंने लिविंग सेल की डिस्कवरी करी थी सबसे पहली बार। देन न्यूक्लियस अभी हम पढ़ेंगे, जिन लोगों को नहीं पता न्यूक्लियस क्या होता है, तो सेल के अंदर ही सबसे, अ, सबके सबसे अंदर सेल का स्ट्रक्चर होता है जिसको केंद्रक बोलते हैं, तो न्यूक्लियस होता है, ठीक है, न्यूक्लियस। तो इसकी डिस्कवरी करी थी रॉबर्ट ब्राउन ने इन द ईयर 1831। ये ठीक है, मत याद करिए कि मतलब कब डिस्कवरी करी थी न्यूक्लियस की, लेकिन ये डेड सेल और लिविंग सेल, इस पे क्वेश्चंस आए हैं तो ये याद रखिएगा। देन डीएनए, अगर, अगर आप इसको अभी नहीं याद करना चाहते तो इसको अभी स्किप कर दीजिए पूरी तरह से। जब मैं आपको डीएनए वगैरह पढ़ाऊंगा तो फिर से इसकी हम डिस्कवरीज पे आ जाएंगे कि किसने क्या डिस्कवरी करी, बिकॉज अभी हमने नहीं पढ़ा है कि क्या डीएनए होता है, क्या गोल्गी बॉडीज होता है। कंसिडरिंग कि आप में से काफ़ी लोगों को पता होगा बिकॉज हम रिविजन कर रहे हैं, बट ठीक है मैं ये कंसिडर करके चलूँ कि आप अगर बिगिनर भी हैं, बिल्कुल भी नहीं पढ़े, ठीक है, और अगर आप इससे सारी चीज़ें कवर करना चाहते हैं तो भी आपकी सारी चीज़ें कवर हो जाएँ। अभी किसमें आने वाले हैं? अभी आने वाले हैं पार्ट्स ऑफ सेल पे, ठीक है। सेल का डेफिनेशन वाला कॉम्पोनेंट देख लिया हमने, सेल का हमने डिस्कवरी देख ली। अब आते हैं जो सेल के पार्ट्स होते हैं। बट उससे पहले मैं उससे पहले भी मैं आपको कुछ यहाँ पे लिखवाना चाहता हूँ। वो चीज़ें क्या हैं, थोड़ा सा जो यहाँ पे लिखी नहीं हुई हैं उसको पहले यहाँ पे समझ लीजिए, वो क्या मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ, ठीक है। वो है आपका जो स्मॉलेस्ट सेल और लार्जेस्ट सेल, इसे कभी कभी जो क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, कि आपकी स्मॉलेस्ट सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है और सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है। तो स्मॉलेस्ट अगर पूछ लेगा आंसर वुड बी माइकोप्लाज्मा, ठीक है, एक तरह का बैक्टीरियल सेल है, बैक्टीरियल सेल के ये बैक्टीरियल सेल है ये माइकोप्लाज्मा, तो ये सबसे छोटी होती है। लार्जेस्ट की अगर हम बात करेंगे तो जो ऑस्ट्रिच एग होता है, ऑस्ट्रिच का जो एग होता है, शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है, वो सबसे बड़ी कोशिका होता है, it is the largest cell, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब ये तो हम बात कर रहे हैं ओवरऑल, लेकिन अगर हम यही ह्यूमंस में बात कर लें तो ह्यूमंस में तो इंसानों में जो सबसे छोटी कोशिका होती है वो उसको बोलते हैं शुक्राणु, जो कि हमारा इंग्लिश में बोला जाता है स्पर्म। जो स्पर्म होता है, जो कि एक मेल सेक्स सेल हम बोल सकते हैं, वो होता है सबसे छोटी कोशिका। और सबसे बड़ी अगर बात करें ह्यूमंस में, इट इज़ ओवम, जिसको कि हम अंडाणु बोलते हैं, ठीक है। तो जो ओवम होता है it is the largest cell. अब अगर हम इसमें अगर हम लॉजिक लगाएं थोड़ा सा, तो ह्यूमंस में सबसे छोटी स्पर्म है, ठीक है, एंड सबसे लार्जेस्ट ओवम है। अब ओवम तो सिर्फ फीमेल्स में देखने को मिलती है ना, ओवम तो सिर्फ फीमेल्स में देखने को मिलती है, तो फिर मेल में सबसे लार्जेस्ट कौन होगी? तो मेल में जो सबसे लार्जेस्ट है दैट इज़ न्यूरॉन, जो कि ह्यूमंस में सबसे लॉन्गेस्ट सेल भी होती है न्यूरॉन, जो हमारे नर्वस सिस्टम को फॉर्म करती है, है ना। जैसे कि आपने नेफ्रॉन पढ़ा होगा, तो नेफ्रॉन जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है, मेनली जो किडनी होता है उसका फंक्शनल यूनिट होता है। वैसे ही न्यूरॉन जो एक तरह की सेल होती हैं जिनसे हमारा एक तरह से बहुत, जो कि हमें ब्रेन और पूरे हमारे स्पाइनल कॉर्ड में देखने को मिलती है, यानी कि हमारे नर्वस सिस्टम में देखने को मिलती हैं। तो न्यूरॉन जो होती है हमारी, ये लॉन्गेस्ट सेल भी होती है, सबसे लंबी कोशिका भी यही होती है, ठीक है। अब इसके स्ट्रक्चर पे नहीं जा रहे हैं, स्ट्रक्चर पे आएंगे जो टिश्यू वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पे इतनी चीज़ क्लियर हो गई। तो अभी आ जाते हैं यहाँ पे। अभी हम सेल के पार्ट्स पढ़ने वाले हैं, सेल मेम्ब्रेन पढ़ेंगे, सेल वॉल पढ़ेंगे, देन उसके बाद न्यूक्लियस पढ़ेंगे, ठीक है, एंड देन साइटोप्लाज्म पढ़ेंगे, और उसके बाद आएंगे सेल ऑर्गेनेल पे, माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इन सारी चीज़ों पे आएंगे। अभी आते हैं सेल मेम्ब्रेन, कोशिका इसको बोलेंगे, कोशिका झिल्ली बोलेंगे हम, ठीक है। जो सेल मेम्ब्रेन होती है, दैट इज़ कोशिका जो झिल्ली होती है, सबसे पहले ये थिन होती है, इलास्टिक होती है, फ्लेक्सिबल होती है और लिविंग होती है। लिविंग होती है, थिन होती है, इलास्टिक होती है, फ्लेक्सिबल होती है, जिसकी वजह से ये एक डेफिनेट शेप प्रोवाइड कर पाती है and it holds the content of the cell. Content of the cell क्या हो गए, अभी जो हम पढ़ेंगे माइटोकॉन्ड्रिया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जो भी सारी चीज़ें होती हैं सेल के अंदर, वो होल्ड करने का काम एक तरह से सेल मेम्ब्रेन का है। ये जो सेल मेम्ब्रेन है इसने पकड़ के रखा है अंदर की सारी चीज़ों को, नहीं तो सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, फैल जाएंगी, सिंपल, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन आपकी सेलेक्टिवली परमिएबल होती है। अब इस पर्टिकुलर चीज़ पे मैं आऊँ उससे पहले कुछ और बता देता हूँ, क्योंकि इस पे मुझे आपको थोड़ी और चीज़ें बतानी पड़ेंगी कि सेल मेम्ब्रेन जो होती है बनी किसकी होती है, ये प्रोटीन की बनी होती है प्लस लिपिड्स, या फिर लिपिड्स की जगह आपको हो सकता है फॉस्फोलिपिड्स भी दिखे, फॉस्फोलिपिड्स।
लिपिड्स भी लिखा हुआ दिखे। तो इसका बना हुआ होता है हमारा क्या, सेल मेम्ब्रेन। और कितना अगर एक बार परसेंटेज ही पूछ लिया तो, तो ऑलमोस्ट आप फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मान सकते हो, थोड़ा कम ज़्यादा तो हो सकता है, वो सेल पे भी डिपेंड करता है। सेलेक्टिवली परमिएबल का मतलब क्या होता है? सेलेक्टिवली परमिएबल जिसको हम बोल सकते हैं कि ये आपका सेमी परमिएबल भी होता है, ठीक है, सेमी परमिएबल भी होता है। अब इसका मतलब ये होता है कि सेलेक्टिवली चीज़ों को अंदर, ये एक तरह का सेल का बॉडीगार्ड आप बोल सकते हो, जो सेलेक्टिवली चीज़ों को अंदर बाहर आने जाने देता है। और इसी की वजह से, इसी क्योंकि ये सेलेक्टिवली परमिएबल है, सेमी परमिएबल है, तो इसी का यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोटीन और लिपिड्स का बना हुआ है इसका कॉम्पोजिशन, इसी की वजह से ही आपका होता है ऑस्मोसिस, जो आपने सुना होगा, जिसको परासरण बोलते हैं। अब ऑस्मोसिस में आपको मतलब आगे बढ़ें तो उससे पहले हम ये चीज़ें समझ लेते हैं कि ये क्या होता है ऑस्मोसिस वगैरह। तो ध्यान से यहाँ पे देखिएगा, इस पे क्वेश्चन आता है हाइपरटोनिक सोल्यूशन, आइसोटोनिक सोल्यूशन और हाइपोटोनिक सोल्यूशन पे कि ये क्या होते हैं। देखिए जो ऑस्मोसिस होता है या फिर फॉर that matter diffusion भी होता है, ऑस्मोसिस या डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस को हिंदी में परासरण बोलते हैं और डिफ्यूजन को विसरण बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारे होते हैं ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन, ठीक है, ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन, ये हमेशा हाई कंसेंट चीज़ें मूव करती हैं यहाँ पे हाई कंसेंट्रेशन से लो कंसेंट्रेशन, यानी उच्च सांद्रता से कम निम्न सांद्रता वाले क्षेत्र में मूव करती हैं। जैसे कि डिफ्यूजन तो आपका सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में हो सकता है, ऑस्मोसिस क्या होता है यूजुअली लिक्विड्स में होता है and through a semi permeable membrane होता है, ठीक है, यानी कि एक अर्ध पारगम्य झिल्ली के थ्रू होता है, जिसको हम सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन बोलते हैं इंग्लिश में। अब जैसे फॉर एग्जांपल डिफ्यूजन का मैं एग्जांपल दूं तो जैसे कि अगरबत्ती, मतलब आपकी मम्मी ने जैसे कि पूजा करी, अगरबत्ती जलाई, उसकी महक पूरे घर में फैल जाती है, तो वो डिफ्यूजन के थ्रू। अगर कभी रेट ऑफ डिफ्यूजन आपसे पूछ ले कि सबसे ज़्यादा जल्दी किस में होता है, सबसे लेट किस में होता है, तो गैसेज में जल्दी डिफ्यूजन होता है, देन लिक्विड्स में, देन सॉलिड्स में डिफ्यूजन भी होता है। मैंने आपको पढ़ाते वक्त जब बैच में करवाई चीज़ें तो पढ़ाया था वहाँ पर, लेकिन यहाँ पर हमें डीप पे जाने की जरूरत नहीं किस तरह से सॉलिड में डिफ्यूजन होता है। तो ऑस्मोसिस, अब यहाँ पे ऑस्मोसिस हो रहा है, ये जो आप हाइपो, आइसो और हाइपर देख रहे हो, इसमें ऑस्मोसिस हो रहा है बिकॉज यहाँ पे जो सेल रखी हुई ना, ये एक आरबीसी सेल है। क्वेश्चन भी यूजुअली इसी से बनता है आपका, जो रेड ब्लड सेल होती है आरबीसी, इसी पे क्वेश्चन बन जाता है कि भाई अगर इसको हम एक हाइपरटोनिक सोल्यूशन में रख दें तो क्या होगा, आइसोटोनिक में रख दें तो क्या होगा, हाइपोटोनिक में रख दें तो क्या होगा। तो क्योंकि ये आपकी सेल है और यहाँ पे भी सेलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन होगी, तो इसमें भी हमें कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे। मूवमेंट हमेशा हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन होगा। अब कैसे होगा ध्यान से समझिए जल्दी से इसको। तो देखिए होता क्या है ना कि हाइपोटोनिक जो होता है, हाइपोटोनिक, इसमें बाहर का कंसंट्रेशन, अब मैं जब बोलूँ कंसंट्रेशन तो किस चीज़ का कंसंट्रेशन, किस चीज़ का कंसंट्रेशन, हमेशा ध्यान रखना वाटर के कंसंट्रेशन की बात होती है।
ठीक है, किस चीज़ से कंसंट्रेशन की? वाटर की कंसंट्रेशन की बात होती है। तो जब वाटर की कंसंट्रेशन की यहाँ पे बात हो रही है तो हमें बस उसी पे फोकस करना है। अब यहाँ पे है क्या, यहाँ पे हाई कंसंट्रेशन है अराउंड, यहाँ पे बाहर बाहर क्या है, हाई कंसंट्रेशन, किसका? वाटर का। इसकी वजह से क्या होगा, अंदर क्योंकि लो कंसंट्रेशन है तो वाटर अंदर की तरफ भागेगा। कहाँ भागेगा? वाटर अंदर की तरफ भागेगा, जिसकी वजह से ये जो हमारी आरबीसीज हैं क्या हो जाएंगी, आरबीसीज हमारी स्वेल कर जाएंगी, आरबीसीज जो है हमारी, इनका जो साइज़ है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। इसी का उल्टा हाइपरटोनिक में हो जाएगा, बिकॉज यहाँ पे लो कंसंट्रेशन है बाहर, किसका? वाटर का, और अंदर हाई कंसंट्रेशन है, जिसकी वजह से हाई से लो मूवमेंट होगा और ये जो सेल है वो श्रिंक कर जाएगी। आइसोटोनिक में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा बिकॉज इक्वल ही कंसंट्रेशन है अंदर भी और बाहर भी वाटर का, इसीलिए यहाँ पे कोई इफेक्ट ना पड़ने वाला। ठीक है, सेल मेम्ब्रेन समझ गए। अभी आ जाते हैं सर सेल वॉल पे। ठीक है, इसको बोलते हैं कोशिका भित्ति। अब ध्यान इस बात का रखिएगा कि जो सेल मेम्ब्रेन होती है ना, जो सेल मेम्ब्रेन होती है ये आपको हर सेल में मिलेगी, चाहे दुनिया की कोई भी सेल हो उसमें सेल मेम्ब्रेन तो मिलेगी ही मिलेगी, उसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। सेल वॉल सब में नहीं मिलती है, तो किस में मिलती है? सब में नहीं मिलती है तो ये मिलती है बैक्टीरिया में, फंगस में, ठीक है, और प्लांट्स में, इन तीनों में मिलती है हमें सेल वॉल, जिसको कोशिका भित्ति बोलते हैं। अब ये अलग-अलग, चलो भी उस पर भी आएंगे, लेकिन पहले सेल वॉल जो होती है ना, ये शेप, स्ट्रेंथ और टर्जिडिटी को डिटरमाइन करता है। तो अभी आप बोलोगे कि सेल मेम्ब्रेन भी तो वही काम कर रहा था, शेप को प्रोवाइड कर रहा था, डेफिनेट शेप प्रोवाइड कर रहा था। बिल्कुल, वो वहाँ पे शेप प्रोवाइड कर रहा था जहाँ पे सिर्फ वही था, ये नहीं था। ये तो हर जगह होगा, और जहाँ पे ये होगा वहाँ पे ये बाहर होगा, ये अंदर होगा। मान लेते हैं कोई एक ऐसी सेल को अगर मैं ड्रॉ करता हूँ जिसमें, जिसमें सेल वॉल है, सेल मेम्ब्रेन तो होगा ही होगा, तो ये सेल मेम्ब्रेन हो गई, इसके बाहर होगी सेल वॉल। तो जो बाहर होता है ना, बाहर वही शेप प्रोवाइड करता है। तो जहाँ पे सेल वॉल होगी तो वही शेप प्रोवाइड करेगा, अगर वो नहीं है तो ये शेप प्रोवाइड करेगा। ये नॉन लिविंग होती है, वो क्या होती है हमारी लिविंग थी, ये नॉन लिविंग अगर आप ध्यान से यहाँ पे फोकस करें तो ये फ्रीली परमिएबल है, वो सेमी परमिएबल थी, ये फ्रीली परमिएबल है। दैट मीन्स कि सबको अलाउ कर देता है अंदर बाहर जाने के लिए। बना किसका होता है? तो ये बना होता है, क्योंकि अभी मैंने बताया प्लांट्स में भी होता है, बैक्टीरिया में भी होता है, फंगस में भी होता है। तो किसका बना होता है? प्लांट्स में अलग तरह का बना होता है सेल्यूलोज का, बैक्टीरिया में पेप्टिडोग्लाइकन जिसको कि हम पेप्टिन के नाम से भी जानते हैं, इसका बना होता है पेप्टिन या फिर पेप्टिडोग्लाइकन। और फंगस में बना होता है ये एक तरह की कॉम्प्लेक्स शुगर होती है, ये काइटिन जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो कॉम्प्लेक्स शुगर होती है इसका बना हुआ होता है हमारा फंगस का सेल वॉल, यानी कि जो कवक होता है उसका उसकी कोशिका भित्ति काइटिन की या फिर चिटिन की बनी होती है। क्लियर होगा यहाँ तक? सेल वॉल भी हमने पढ़ लिया। अब किस पे आते हैं? अब आते हैं हम न्यूक्लियस पे।
आप इसको ऐसे कंसीडर करो, चलो यहाँ पे आ जाओ अभी, अब मैं आपको सेल का यहाँ पे डायग्राम दिखाता हूँ, तो ये अब आपको समझ में आएगा। ये है आपकी सेल मेम्ब्रेन जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये आपकी सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे सीक्रेटरी वेसिकल लिखा हुआ है, इसका भी मतलब मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या होता है। एक्चुअली होता क्या है ना कि मैंने बताया चीज़ें अंदर बाहर जाती हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू, तो वो पता है अंदर जाने वाला जो प्रोसेस होता है, अंदर यहाँ पे मैं लिखता हूँ, तो उसको हम बोलते हैं एंडोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं? एंडोसाइटोसिस बोलते हैं, जो अंदर जाती हैं चीज़ें। जब चीज़ें बाहर जाती हैं तो उसको हम एक्सोसाइटोसिस बोलते हैं। सेल से, सेल से बाहर जा रही हैं एक्सोसाइटोसिस, सेल के अंदर आ रही हैं तो एंडोसाइटोसिस इसको बोलते हैं। अब अगर खाना अंदर आ रहा है, अगर खाना अंदर आ रहा है तो उसको हम बोलते हैं फैगोसाइटोसिस। क्या बोलते हैं? फैगोसाइटोसिस बोलते हैं। और अगर पानी अंदर आ रहा है तो उसको हम बोलते हैं पीनोसाइटोसिस, ठीक है, पीनोसाइटोसिस। तो इस पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस तो नहीं आए, बट क्योंकि हम सारी चीज़ें कवर करके चलेंगे तो इस वजह से यहाँ पे मैंने आपको वो चीज़ बता दी है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे मैं आपको क्या बता रहा था, सेल का स्ट्रक्चर समझा रहा था कि सेल मेम्ब्रेन है आपकी, जो कि किसकी बनी हुई, प्रोटीन एंड लिपिड्स की, इसमें सेल वॉल नहीं है, तो इसलिए यही आउटर होगी, सेलेक्टिवली परमिएबल होती है, लिविंग होती है। फिर इस पर हम ये सेल मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ लिए, हम सेल वॉल के बारे में पढ़ लिए। अभी आ रहे हैं किस पे, अभी हम आ रहे हैं इस पे न्यूक्लियस पे। तो ये जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो it is nothing but nucleus. तो आते हैं चलिए न्यूक्लियस पे। ये हमारा न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस को ब्रेन ऑफ the cell बोलते हैं। अब आइए यहाँ पे डिस्कवरी पे हमने पढ़ा था ना, किसने करी थी न्यूक्लियस की डिस्कवरी, रॉबर्ट ब्राउन ने, ठीक है। तो भूरे जी ने करी थी इसकी डिस्कवरी। तो न्यूक्लियस की अगर बात करें तो it is the largest cell structure, ये सबसे बड़ा सेल स्ट्रक्चर है, and it is the brain of the cell. इसको ब्रेन ऑफ the cell बोलते हैं because it controls the activity, ठीक है, it controls the activity of other cell parts, activity of other parts of cell, ठीक है, पार्ट्स ऑफ सेल, जिसकी वजह से इसको हम ब्रेन ऑफ the cell के, के नाम से भी जानते हैं। इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि न्यूक्लियर एनवेलप होता है और न्यूक्लियोप्लाज्म होता है। अब क्या न्यूक्लियर एनवेलप होता है और क्या न्यूक्लियोप्लाज्म होता है वो पहले यहाँ पे देख लो। यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं ना, ये वाला पार्ट जो, इसको हम न्यूक्लियर एनवेलप बोलते हैं। ये एनवेलप में ही, जैसे कि हमारी सेल मेम्ब्रेन में, हमारी सेल मेम्ब्रेन में सेल के अंदर की सारी चीज़ें होल्डेड हैं, उसी तरह ये न्यूक्लियो जो आपका ये न्यूक्लियो प्लाज्म है या फिर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एक तरह से हम बोल सकते हैं, इसके अंदर सारी चीज़ें यहाँ पे होल्डेड हैं। और यहाँ पे आपका भरा हुआ है न्यूक्लियोप्लाज्म, ये जो भरा हुआ है न्यूक्लियोप्लाज्म। अभी मैंने आपको साइटोप्लाज्म के बारे में वैसे नहीं बताया, मैं आपको बता दूं कि वैसे तो अभी हम पढ़ेंगे इसके बारे में भी। तो जो सेल के अंदर ये जो जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है, जेली लाइक मैट्रिक्स भरा होता है, इसको हम साइटोप्लाज्म ही बोलते हैं। तो ये जैसे साइटोप्लाज्म होता है वैसे ही अंदर न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, जैसे सेल मेम्ब्रेन होती है वैसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है हमारी, ठीक है। तो ये न्यूक्लियर एनवेलप भी उसको हम बोल देते हैं, ठीक है। तो न्यूक्लियर एनवेलप में क्या क्या आता, आ जाता है आपका, इसमें आ जाता है compose of membranes and nucleus, separates nucleus from cytoplasm.
सेल है ये, ये आपका न्यूक्लियर एनवेलप है, तो ये न्यूक्लियस को अलग कर रहा है किससे? साइटोप्लाज्म से अलग कर रहा है, ठीक है। न्यूक्लियोप्लाज्म क्या होता है? लिक्विड ग्राउंड सब्सटेंस होता है ऑफ न्यूक्लियर एनवेलप। तो न्यूक्लियर एनवेलप के अंदर जो आपका जेली लाइक मैट्रिक्स भरा हुआ है उसी को ही हम न्यूक्लियर एनवेलप के नाम से जानते हैं। टाइप्स क्या होते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म के? तो न्यूक्लियोप्लाज्म में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा, टाइप्स का मतलब ये है, तो इसमें आपको न्यूक्लियोलस और क्रोमेटिन मटेरियल देखने को मिलेगा। न्यूक्लियोलस क्या होता है? पहली बात तो एक या एक से ज़्यादा हो सकते हैं। It is, it, it is the forms protein forming centre ribosome, यानी कि ये राइबोजेनेसिस में इन्वॉल्व होता है। कैसे? अब ध्यान, ध्यान, यहाँ पे आओ, तो ये जो न्यूक्लियस है ना, तो ये जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो इसी को न्यूक्लियोलस बोलते हैं। देखो यहाँ पे न्यूक्लियोलस बोलते हैं। और ये जो है ये राइबोजेनेसिस में इन्वॉल्व है, यानी राइबोसोम के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है। यहाँ पे जो आप डॉट डॉट रेड कलर के जो स्ट्रक्चर्स देख पा रहे हैं, it is nothing but ribosome. यही राइबोसोम होते हैं जिसके फॉर्मेशन में ये न्यूक्लियोलस इन्वॉल्व है। क्लियर इतनी चीज़? ठीक है, तो न्यूक्लियोलस आप समझ गए। और क्रोमेटिन मटेरियल क्या है? क्रोमेटिन मटेरियल जो आप धागे के नुमा स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, ये धागे की तरह, यही है क्रोमेटिन मटेरियल। ठीक है, तो ये क्रोमेटिन मटेरियल होता है आपका। Chromatin material is the entangled mass of thread like structures. और यही जो क्रोमेटिन मटेरियल है, जब सेल डिवाइड होता है, जब सेल डिवीजन का प्रोसेस होता है, तो यही क्रोमोसोम में बदल जाता है। Thread like structure visible during cell division. तो जब क्रोमेटिन मटेरियल जो धागे वाला स्ट्रक्चर है, तो जब ये सेल डिवाइड हो रहा होता है तो वो क्रोमोसोम में तब्दील हो जाता है। ठीक है, तो ये भी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, यानी कि एक तरह से अरेंज हो जाता है। तो जब ऐसा ही तिथरा बिथरा पड़ा रहता है तो क्रोमेटिन मटीरियल है, जब वो अरेंज्ड हो जाता है अपने एक फिक्स्ड पैटर्न पे, उसको क्रोमोसोम बोलते हैं। ठीक है, कंपोनेंट्स क्या होते हैं इसके? डीएनए और प्रोटीन। क्रोमोसोम किसका बना होता है? डीएनए और प्रोटीन का बना होता है। डीएनए क्या होता है? तो डीएनए जो है इस तरह का डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है डीएनए का। ठीक है, डबल हेलिकल स्ट्रक्चर होता है डीएनए का, और इसमें डीएनए जो अटैच्ड होते हैं आपस में, वो एक प्रोटीन होता है जिसको हम बोलते हैं हिस्टोन नाम का प्रोटीन होता है। कौन सा प्रोटीन होता है? हिस्टोन। तो हिस्टोन प्रोटीन से कनेक्टेड होते हैं डीएनए। और डीएनए का जो फंक्शनल सेगमेंट होता है, जैसे फॉर एग्जांपल अभी यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ, यहाँ पे नीचे आ जाओ, ठीक है, तो इसमें जो फंक्शनल सेगमेंट होता है उसको हम जीन बोलते हैं। और यहाँ पे इसमें हमें देखने को मिलते हैं बेस पेयर्स। क्या देखने को मिलते हैं? बेस पेयर्स देखने को मिलते हैं। चार बेस पेयर होते हैं, adenine, guanine, thymine, cytosine. Adenine, guanine, thymine, cytosine, ये चार बेस पेयर्स होते हैं डीएनए में। अच्छा, डीएनए और आरएनए में डिफरेंस क्या होता है? तो जो डीएनए है उसका नाम भी अगर हम ध्यान से देखें तो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, और उसका क्या है? Ribonucleic acid. तो यहाँ पे क्या होती है? डीऑक्सीराइबोज शुगर से बना होता है डीएनए, और ये आरएनए राइबोज शुगर से बना होता है। इसमें भी चार बेस पेयर होते हैं, डीएनए में और आरएनए में भी चार बेस पेयर होते हैं। मैंने क्या बताया? एडिनाइन, गुआमाइन, थाइमाइन, साइटोसाइन, ये चार जो बेस पेयर, ये मैंने ये लाइन सी ड्रॉ कर रखी है। आरएनए में भी चार बेस पेयर, बेस पेयर्स होते हैं, बट एडिनाइन, गुआमाइन, थाइमाइन और यूरेसिल हो जाता है इसमें से, साइटोसाइन नहीं, यूरेसिल आ जाता है इसमें से।
अब डीएनए की अगर हम बात करें तो इसका फंक्शनल यूनिट होता है जीन, जो आपको पता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होता है, है ना। और ये प्रोटीन मैंने आपको बता दिया हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। अब ये जो डीएनए है इसके रिगार्डिंग आई थिंक चीज़ लिखी होगी, ठीक है, डीएनए के रिगार्डिंग पता नहीं, हाँ ऊपर ही तो लिखी थी, ऊपर ही तो लिखी थी जो हमने स्किप करी थी, डिस्कवरी वाला जो हमने कंपोनेंट मिक्स किया था, अभी स्किप किया था। तो जो डीएनए है ध्यान रखिएगा इसके double helical structure, that is जो द्विकुंडलीय संरचना है, द्विकुंडलीय संरचना जो है इसकी वॉटसन एंड क्रिक ने डिस्कवर करी थी इन द ईयर 1953, और जो इसका मॉलिक्यूल है इसकी डिस्कवरी करी थी फ्रेडरिक मिशर ने, ध्यान रखिएगा। ईयर अगर हो सकता है थोड़ा सा देख लीजिए बिकॉज क्वेश्चन आ चुका है इस पर कि कब डबल हेलिकल स्ट्रक्चर की डिस्कवरी करी थी वॉटसन और क्रिक ने। इसी डिस्कवरी के लिए इनको 1962 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था। गोल्गी बॉडीज़ अभी हम नहीं पढ़े तो उस पर भी आ रहे हैं गोल्गी बॉडीज़ पे, ठीक है। तो न्यूक्लियस देख लिया, <clears throat> न्यूक्लियस देख लिया, न्यूक्लियर, और इसको बोलते हैं क्या हिंदी में, इसको केंद्रक आवरक बोलते हैं, ठीक है, इसको केंद्रक द्रव्य बोलते हैं बिकॉज एक तरह का द्रव्य, एक तरह का जेली लाइक एक तरह से हम बोल सकते हैं स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझ के कि क्रोमोसोम के कंपोनेंट क्या होते हैं। अब क्रोमोसोम कितने होते हैं, तो क्रोमोसोम ध्यान रखना कि ये 23 पेयर्स, ये पेयर्स में एग्जिस्ट करते हैं, 23 पेयर होते हैं 23, जिसमें कि जो 22 होते हैं, 22 होते हैं वो ऑटोसोमल होते हैं और एक पेयर जो है सेक्स क्रोमोसोम उसको हम बोलते हैं, यानी कि जो सेक्स में इन्वॉल्व नहीं होते उनको हम ऑटोसोमल बोलते हैं, और जो सेक्स में इन्वॉल्व होते हैं, ये जो चीज़ है आपको जब हम डिजीज़ वाला चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी आपको ये चीज़ हेल्प करेगी। डिजीज़ वाला जो चैप्टर पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम जब देखेंगे इस चीज़ को कि जो हमारी डिजीज़ेस इसमें क्रोमोसोम में या फिर जीन में एबनॉर्मेलिटीज़ की वजह से होती हैं, जिनको हम वंशानुगत डिजीज़ बोलते हैं, है ना, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास होती हैं या फिर क्रोमोसोम या फिर जीन की एबनॉर्मेलिटी की वजह से पास होती हैं, तो वो भी हम देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि भाई ये क्रोमोसोम, तब आपको पता होना चाहिए क्रोमोसोम क्या होता है, ऑटोसोमल क्रोमोसोम क्या होता है, सेक्स क्रोमोसोम क्या होता है। तो सेक्स जो है हमारा क्रोमोसोम जो सेक्स पेयर है वो तो या तो एक्स एक्स हो सकता है या फिर एक्स वाई हो सकता है। एक्स वाई जो होता है ये मेल में होता है, मेल में एक्स वाई होता है और एक्स एक्स जो होता है वो फीमेल में होता है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। और जब डिफिशियंसी तब आ जाती है जब मान लो कि एक एक्स क्रोमोसोम मिसिंग होता है या फिर एक एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा हो जाता है, तो तब हमारे एबनॉर्मलिटीज़ देखने को मिलती हैं। खैर वो अभी हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन नहीं है, ये आप समझ गए हैं कि सारी चीज़ें क्या होती हैं। तो ये राइट साइड वाला पूरा कॉम्पोनेंट हमने ख़त्म कर लिया। अब आएंगे very important and that is cell organelles, ठीक है। तो सेल ऑर्गेनल में सबसे पहले आते हैं सेल ऑर्गेनल क्या होते हैं, तो यहाँ पे मैं पहले आपको दिखा देता हूँ सेल ऑर्गेनल क्या होते हैं। ये माइटोकॉन्ड्रिया, ये जो आप देख रहे हैं जो फ्लोट कर रहे हैं साइटोप्लाज्म में, इन्हीं को ही हम बोलते हैं सेल ऑर्गेनल, जिनका कुछ ना कुछ फंक्शन होता है, कुछ ना कुछ रोल होता है इस पर्टिकुलर सेल में जो परफॉर्म कर रहे हैं। क्या रोल होता है और उनके रिगार्डिंग कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वो हम देखने वाले हैं। बट बिफोर दैट साइटोप्लाज्म हमारा यहाँ पे छूट रहा है। तो साइटोप्लाज्म क्या है, जैसे मैंने बताया जो सेल है, सेल के अंदर जो जेली लाइक मैट्रिक्स भरा हुआ है इसी को ही साइटोप्लाज्म बोलते हैं। It is it is between plasma membrane, और ध्यान रखना है जो सेल मेम्ब्रेन होती है इसी को हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हैं। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में ये जो भरा हुआ है इसी को हम बोलते हैं साइटोप्लाज्म।
इसी में हमारे सेल ऑर्गेनल डिफरेंट प्रेजेंट होते हैं और वो पार्ट ऑफ साइटोप्लाज्म जहाँ पे कोई सेल ऑर्गेनल नहीं है उसको साइटोसोल बोल देते हैं। एक्वस ग्राउंड सब्सटेंस जो होता है वो साइटोस होता है, या फिर ध्यान रखना अगर अभी कभी पूछ ले साइटोसोल क्या होता है तो ये मत सोचना कि ये कौन सी नई चीज़ आ गई, कुछ नहीं, जो साइटोप्लाज्म ही होता है वही होता है आपका, बट जहाँ पे सेल ऑर्गेनल नहीं है, अब यहाँ पे है, जहाँ पे नहीं है तो उसको साइटोसोल बोल देते हैं, ठीक है। तो एक्वस ग्राउंड सब्सटेंस है। अभी आ जाते हैं सेल ऑर्गेनल पर। सबसे पहले किस पे आएंगे? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे आएंगे, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको बोलते हैं अंतः प्रद्रव्यीय जालिका, अंतः प्रद्रव्यीय जालिका इसको बोलते हैं। अब ये जो एंडो, इस पे, सिर्फ इसी पे फोकस करना, बाकी पे आपको फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। या फिर हम चाहे चलो पहले यहीं से स्टार्ट कर लेते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ही। तो एंडोप्लाज्मिक जो रेटिकुलम होता है ये किस में इन्वॉल्व होता है? ये इन्वॉल्व होता है मैन्युफैक्चरिंग में, ठीक है, एंड ट्रांसपोर्ट में इन्वॉल्व होता है। ये ट्रांसपोर्ट में मेन इसका इन्वॉल्वमेंट होता है। मैन्युफैक्चर जो करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग का काम, ये इसके दो, ये जो पार्ट्स होते हैं, जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के जो दो पार्ट्स होते हैं वो मैन्युफैक्चरिंग में इन्वॉल्व है और ये खुद उस चीज़ के ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व है। इसका स्ट्रक्चर पहले यहाँ पे देखिए आप सेल के यहाँ पे ये, ये जो न्यूक्लियस से अटैच्ड है इस तरह का जो आप स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं, it is nothing but the endoplasmic reticulum. और ध्यान रखिएगा इसी स्ट्रक्चर को जो मैंने इस, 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 इस तरह से ड्रॉ किया, इसी को क्या बोलते हैं? इसी को ही बोलते हैं हम क्रिस्टे। क्रिस्टे बोल रहा हूँ, सिस्टर्न है, ठीक है। क्रिस्टे तो आपको माइटोकॉन्ड्रिया में देखने को मिलेगा, वो भी आपका इसी तरह से ही स्ट्रक्चर होता है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये होता है आपका सिस्टर्न, ठीक है, इसको हम बोलते हैं सिस्टर्न या फिर सिस्टर्न है। तो क्या होते हैं ये आपको किसमें देखने को मिलेंगे? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, जो इस तरह से, इस तरह से जो स्ट्रक्चर होता है उसको हम सिस्टर्ने के नाम से जानते हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का फंक्शन समझिए क्या होता है। इसका फंक्शन होता है क्या? ट्रांसपोर्ट करने का। क्या ट्रांसपोर्ट करेगा? जो ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिस चीज़ को भी मैन्युफैक्चर करेंगे उसको। रफ वाला किसको मैन्युफैक्चर करेगा? प्रोटीन को मैन्युफैक्चर करेगा, प्रोटीन को बनाएगा, क्योंकि इसमें होता है राइबोसोम। अभी मैंने आपको स्ट्रक्चर दिखाया तो जो dot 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 red colour का स्ट्रक्चर था वो राइबोसोम था, जिसकी वजह से ही ये रफ होता है और ये प्रोटीन बनाता है। स्मूथ वाला फैट्स और लिपिड्स का सिंथेसिस करता है। राइबोसोम यहाँ पे एब्सेंट होते हैं, नहीं तो प्रोटीन ना सिंथेसाइज करता, और अगर राइबोसोम होता तो फिर स्मूथ ही क्यों होता, रफ होता। तो अब ये जो भी इन्होंने बनाया प्रोटीन एंड और आपका जो फैट्स एंड लिपिड है उसको ये कर देगा ट्रांसपोर्ट। ट्रांसपोर्ट करके ले जाएगा किसके पास? गोल्गी बॉडीज़ या फिर गोल्गी अपरेटस, जिसकी डिस्कवरी कैमिलियो गोल्गी ने करी थी, जो हमने देखा था। अब इसमें जो होता है गोल्गी का बॉडीज़ का कुछ स्ट्रक्चर इस तरह से होता है। चलो पहले वो छोड़ दो स्ट्रक्चर, पहले ये देखो कि जो भी इसने ट्रांसपोर्ट करके भेजा उसको स्टोर करना, मॉडिफाई, मॉडिफाई करना, पैकेज करना, वो काम होता है। इसको आप इमेजिन करिए जैसे कोई भी चीज़ मैन्युफैक्चर हो रही है, जैसे मान लो कि मान लो कि आपने कोई चीज़ ऑर्डर करी, कोई सामान ऑर्डर किया अमेज़ोन से, तो क्या होगा, वो कहीं पहले बना होगा, मैन्युफैक्चर हुआ होगा, उसका, उसके डिफरेंट पार्ट्स मैन्युफैक्चर हुए होंगे, फिर उसको ट्रांसपोर्ट किया गया होगा, फिर उसकी पैकेजिंग और पैकेजिंग और डिस्पैचिंग हुई होगी वहाँ से। तो मैन्युफैक्चरिंग का काम इसका हो गया और इसका ट्रांसपोर्ट का काम हो गया। देन ये जो पैकेजिंग और डिस्पैचिंग का जो काम है वो गोल्गी अपरेटस या फिर गोल्गी बॉडीज़ देखेगा, ठीक है। तो it stores, modifies and packaging. Lysosome को भी ये फॉर्म करता है, वो अब देखेंगे लाइसोसोम क्या होता है, लेकिन अभी बैक ऑफ द माइंड रखिएगा कि लाइसोसोम का जो फॉर्मेशन होता है वो गोल्गी बॉडीज या गोल्गी अपरेटस में ही होता है। अब ये सिस फेस और ट्रांस फेस क्या होता है, ध्यान यहाँ से ध्यान से देखो, यहाँ पे अभी ये है आपका ये गोल्गी, ये गोल्गी वेसिकल या फिर गोल्गी अपरेटस या फिर गोल्गी बॉडीज। ये जो फेस होता है जो न्यूक्लियस की तरफ पॉइंट कर रहा है, इसको हम बोलते हैं सिस फेस। और ये जो फेस है, ये जो फेस है, इधर वाला जो फेस है, जो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, ये सॉरी प्लाज्मा मेम्ब्रेन या फिर सेल मेम्ब्रेन की तरफ पॉइंट कर रहा है, इसको बोलते हैं क्या, ट्रांस फेस। तो सिस और trans, cis trans, cis trans, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि सिस फेस कौन सा होता है और ट्रांस फेस कौन सा होता है, ठीक है। तो गोल्गी बॉडीज़ भी हमें समझ में आ गया। अब लाइसोसोम के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है, लाइसोसोम क्या होता है, तो लाइसोसोम होता है हमारा suicidal bag of the cell. Suicidal bag of the cell मतलब, मतलब ये होता है कि एक्चुअली होता ये है कि इसमें आपको हाइड्रोलिटिक एंजाइम देखने को मिलता है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम देखने को मिलता है इसमें। ये जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है, और ई आर में तो मैंने हिंदी बता दिया ना, अंतःप्रद्रव्यिका जालिका नाम होता है इसका, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा हिंदी में। और इसका काम वगैरह, और हाँ एक ही काम तो यार इसका छूट ही रहा है, तो यूजुअली हम जिसको नहीं पढ़ते हैं और आप में से बहुत लोगों को ये नहीं पता होगा, एंड that is कि ये पॉइजन्स के डिटॉक्सिफिकेशन में भी इन्वॉल्व होता है, यानी कि अगर कोई पॉइजनस सब्सटेंस आ गया, ड्रग्स वगैरह, तो डिटॉक्सिफिकेशन में भी इसका काम होता है। हमें यूजुअली यही लगता है कि बस इसका काम मैन्युफैक्चरिंग का है, या फिर लाइसोसोम का मेन काम होता है कि चीज़ें जो बेकार हो गई उसको हटाने का, लेकिन ये तो तब का लाइसोसोम काम में आएगा, इसको हम आत्मघाती थैली के नाम से जानते हैं। आत्मघाती थैली का मतलब होता है suicidal bag of the cell. क्या बोलते हैं इसको? Suicidal bag of the cell, आत्मघाती थैली। इसमें हाइड्रोलिटिक एंजाइम यानी कि पाचन एंजाइम होता है। अब होता क्या है कि जब भी कोई सेल का ऑर्गेनल काम नहीं कर रहा है तो इसकी फट जाती है मेम्ब्रेन जो होती है वो, ठीक है, ये जो आउटर मेम्ब्रेन है वो, तो इससे क्या होता है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम निकल आता है और वो हाइड्रोलिटिक एंजाइम उसको डाइजेस्ट कर देता है। किसको? सेल को। अभी जब सेल को डाइजेस्ट करने का मतलब ये है कि पूरी तरह से सेल को ख़त्म कर देगा और वहाँ पे नई सेल का जो है जन्म हो जाएगा थ्रू दी सेल डिवीजन, जिसको अभी हम देखने वाले हैं। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ध्यान रखिएगा, ये तो तब अगर कोई सेल ऑर्गेनल परफॉर्म नहीं कर रहा है तो पूरा सेल को ही खत्म कर देगा, ये पूरे सेल को नहीं खत्म कर रहा है। इसमें डाइजेस्टिव एंजाइम है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम, ठीक है, हाइड्रोलिटिक एंजाइम जिसका एक्चुअल में जो मैन्युफैक्चरिंग है पता है कहाँ हो रहा है? यहीं हो रहा है। लाइसोसोम बन रहा है कहाँ पे?
गोल्गी बॉडीज़ पे। लेकिन इसका जो हाइड्रोलिटिक एंजाइम है जिसकी अभी मैं बात कर रहा था, यानी कि जो पाचन एंजाइम होता है जिसमें डाइजेस्टिव कैपेबिलिटीज़ होती हैं, वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बनता है। वहीं पे ईआर जो होता है, अगर कोई इस तरह का फॉरेन सब्सटेंस आ गया, ड्रग्स आ गया, तो उसको हटाने का काम, बाहर भेजने का काम, पूरी सेल को नहीं मारता, बाहर भेजने का काम ईआर का होता है। और ईआर में ये भी ध्यान रखिएगा कि ये थोड़ा बहुत मतलब कि थोड़ा बहुत न्यूट्रिएंट्स वगैरह भी स्टोर करता है, लेकिन मेन तो फंक्शन उसका वही है ट्रांसपोर्ट करने का, थोड़ा बहुत ये है कि वो इन सबको जो डिटॉक्सिफिकेशन में ये भी आपका इन्वॉल्व होता है। क्लियर इतनी चीज़। लाइसोसोम भी हमने देख लिया, लाइसोसोम बनता कहाँ है, लाइसोसोम का हाइड्रोलिटिक एंजाइम कहाँ पे बनता है वो भी हमने देख लिया, ठीक है। हाइड्रोलिटिक एंजाइम यहाँ आर ई आर में बनता है और ये खुद गोल्गी बॉडीज में बनता है। और ऊपर चढ़ते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया पे आते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया मतलब सूत्र कणिका इसको हिंदी में बोलते हैं। ये होता है हमारा power house of the cell. अब गोल्गी बॉडीज़ क्योंकि पैकेजिंग और डिस्पैचिंग में इन्वॉल्व थे, इसीलिए इनको हम क्या बोलते हैं, post office of the cell. ये सेल के पोस्ट ऑफिस होते हैं, ठीक है। पोस्ट ऑफिस में ही तो इस तरह की पैकेजिंग और डिस्पैचिंग होती है। माइटोकॉन्ड्रिया तो power house of the cell होते हैं, यानी कि ये पावर जनरेट करने का काम करते हैं। अब ये पावर को कैसे जनरेट करते हैं वो भी ध्यान से समझिए। ये एटीपी के फॉर्म में जनरेट करते हैं। एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट फुल फॉर्म होता है, इनको energy currency of the cell बोलते हैं, यानी कि ऊर्जा मुद्रा बोलते हैं कोशिका की। स्ट्रक्चर भी देखेंगे, एक्चुअल में इसमें दो मेम्ब्रेन होती हैं, ठीक है, एक आउटर और एक इनर। आउटर पोरस होती है और अंदर वाली जो होती है इनर, वही एटीपी के सिंथेसिस में इन्वॉल्व होती है। ये आप देखिए माइटोकॉन्ड्रिया है। अब ये जो आप ये देख पा रहे हैं ये आउटर लेयर है जो पोरस इन नेचर होती है, और ये पोरस इन दी सेंस कि भाई ये चीज़ें आती जाती रहती हैं, क्योंकि अब जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि जो ये एनर्जी बन रही है वो कहाँ से एनर्जी बन रही है, क्योंकि जो ब्लड आ रहा है, ब्लड इसको ऑक्सीजन सप्लाई कर रहा है, ऑक्सीजन के थ्रू यहाँ पर रेस्पिरेशन हो रहा है, ठीक है। रेस्पिरेशन में आप लोगों ने पढ़ा होगा, नहीं तो हम आगे अभी तो पढ़े नहीं हैं, आगे हम पढ़ेंगे कि रेस्पिरेशन आपका यहीं पे होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। तो यहीं पे क्या होगा, पहले तो साइटोप्लाज्म में थोड़ा बहुत रेस्पिरेशन होगा, जहाँ जिसकी वजह से यहाँ पे भी दो एटीपी के मॉलिक्यूल बन जाएंगे, लेकिन जो मेन एनर्जी बनती है वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर बनती है, जहाँ पे छत्तीस एटीपी के मॉलिक्यूल बनते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर छत्तीस और यहाँ पे दो। यहाँ पे ध्यान से देखिए, इसका कुछ स्ट्रक्चर इस तरह से आपको नज़र नहीं आ रहा है, इसी को बोलते हैं क्रिस्टे। क्रिस्टे जो सिस्टर्ने होता है मैंने आपको बताया था वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, ये जो इस तरह का स्ट्रक्चर इसको क्रिस्टे बोलते हैं। और ये जो इनर मेम्ब्रेन है यहीं पे एटीपी का जो है फॉर एटीपी का फॉर्मेशन हो रहा है माइटोकॉन्ड्रिया में, और क्योंकि यही एनर्जी प्रोवाइड करते हैं तो इसीलिए इसको हम energy currency of the cell के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो कहाँ पे थे हम लोग, यहाँ पे थे, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया की खासियत ये होती है कि इसका खुद का डीएनए और राइबोसोम होता है, क्योंकि ये माना जाता है कि भाई बहुत पहले ही मतलब ये अपने आप में एक सेल हुआ करते थे, इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करते थे, सेल के अंदर नहीं एग्जिस्ट करते थे, तो इसलिए इनको खुद का डीएनए और राइबोसोम रखना अनिवार्य हो गया था।
अब आते हैं एक और ऐसे सेल ऑर्गेनल पे, इसको भी स्किप करते हैं, जिसका खुद का डीएनए और राइबोसोम होता है, उसको बोलते हैं प्लास्टिड। ये सिर्फ और सिर्फ आपको प्लांट सेल में ही देखने को मिलेगा। जैसे कि हम सेल वॉल पढ़ रहे थे, सेल वॉल भी आपको सिर्फ plant cell, animals sorry bacterial cell और फंगल सेल में देखने को मिल रहा था, एनिमल सेल में नहीं था सेल वॉल। उसी तरह प्लास्टिड जो है सिर्फ आपका प्लांट सेल, ये तो आपका बैक्टीरिया फंगस में भी नहीं है, सिर्फ प्लांट में ही पाया जाता है और ये एनिमल सेल में नहीं पाया जाता है। इसका भी खुद का डीएनए और राइबोसोम होता है। इसके तीन टाइप्स होते हैं, जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के दो टाइप थे, आरईआर और एसईआर। इसके तीन है, क्लोरो, क्रोमो और ल्यूको। क्लोरो जो होता है it stores chlorophyll pigment, इसमें क्लोरोफिल पिगमेंट होता है, जो आपको पता होगा ग्रीन, सब आगे पढ़ेंगे इस चीज़ को भी, कि ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है, इसमें मैग्नीशियम मेटल होता है। तो ये जो क्लोरोफिल पिगमेंट है, इसी की वजह से ये फोटोसिंथेसिस में इन्वॉल्व होता है, यानी कि खाना बनाने में इन्वॉल्व होता है। प्रकाश संश्लेषण से ही हमें पता है कि जो प्लांट्स होते हैं वो ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, तो प्रकाश संश्लेषण से ही वो अपना खाना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस से, तो वो क्लोरोफिल का यूज़ करके बनाते हैं, तो जो क्लोरोप्लास्ट होता है उसकी मदद से। क्रोमो जो प्लास्ट होता है, क्रोमो, क्लोरो तो हो गया आपका क्लोरोफिल, क्रोमो होता होता है आपका क्रोमा, कलर, कलर प्रोवाइड करते हैं ये, इट स्टोर्स कलर पिगमेंट। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें तो जैसे टोमेटोज होते हैं आपके, टमाटर होते हैं, तो जो लाल कलर होता है टमा-, टमाटर का, वो किस वजह से होता है, तो वो लाइकोपीन होता है, उसकी वजह से ये लाल होता है। जैसे कैरेट की अगर बात करें, कैरेट, तो ये जो कैरेट, कैरोटेनाइट्स होते हैं आपके, ठीक है, उसकी वजह से इसका जो कलर होता है। तो ये जो कलर होता है, ये तो मैंने सिर्फ आपको दो एग्जाम्पल दिए, चाहे हमारे पेटल्स के कलर हो गए, सेपल्स के कलर हो गए ना, फूल की पत्ती के अपने कलर देखे होंगे, वो सब क्रोमोप्लास्ट प्रोवाइड करता है। ल्यूकोप्लास्ट का जो काम होता है वो स्टोरेज का काम होता है। किन चीज़ों को स्टोर करता है, तो भाई अभी फोटोसिंथेसिस से कुछ बना होगा ना, क्या बना होगा, या तो स्टार्च बना होगा, यानी कि आप मान लो कार्बोहाइड्रेट है एक तरह का, तो कार्बोहाइड्रेट बना होगा, या तो ऑयल बना होगा, या प्रोटीन बना होगा, ये तीन चीज़ें बने होंगी। जैसे हम भी मैक्रो न्यूट्रिएंट पढ़ेंगे तो हम ये पढ़ेंगे कि भाई हम ह्यूमंस को या तो कार्ब लेना होता है, फैट लेना होता है, और ये हमें प्रोटीन लेना होता है, तो ये तीन हमारे मैक्रोज होते हैं। बाकी तो विटामिन एंड मिनरल्स ये सब हमारे माइक्रो में आते हैं। तो इसमें भी यही हमारे होते हैं स्टार्च, ऑयल एंड प्रोटीन। तो स्टार्च या फिर कार्ब, इसको कौन स्टोर करता है, तो ये ल्यूकोप्लास्ट का एक टाइप होता है जिसको हम बोलते हैं एमाइलोप्लास्ट। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, एमाइलोप्लास्ट होता है। ऑयल को स्टोर करता है इलाइयोप्लास्ट। कौन? इलाइयोप्लास्ट स्टोर करता है। और अगर प्रोटीन की अगर बात करें तो इसको स्टोर करने का काम होता है एल्यूरोप्लास्ट का। किसका? Aleuro, L E U R O P L A S T, aleuroplast, ठीक है। एमाइलो किसका कर रहा है? इसका। इलाई, लाई से ऐसे याद कर लो, जो लाई चना नहीं होता तो लाई में बहुत फैट होता है, फैट को स्टोर करने का काम इलाइयो करेगा। और एल्यूरो, रो में भी रा आ रहा है और प्रोटीन में भी रा आ रहा है, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हैं।
अब आते हैं आखिरी सेल ऑर्गेनेल पे, that is vacuole. Vacuole जो होता है प्लांट सेल में भी होता है, एनिमल सेल में भी होता है, बट कुछ डिफरेंस के साथ। जैसे कि प्लांट सेल में ये परमानेंट होता है हमेशा, यहाँ पे जब नीड होती है तब होता है, that mean temporary. यहाँ पे ये बहुत बड़ा होता है, इतना बड़ा होता है कि सेल का रफली फिफ्टी टू पचास से लेकर नब्बे प्रतिशत यानी फिफ्टी टू नाइन्टी परसेंट जो है सेल का वॉल्यूम ऑक्यूपाई करके रखता है, इतना बड़ा होता है ये। यहाँ पे छोटा होता है, स्मॉल होता है, टेम्परेरी होता है, ठीक है। ये ग्लूकोज स्टोर करता है, ग्लाइकोजन स्टोर करता है, प्रोटीन को स्टोर करने का इसका काम रहता है, न्यूट्रिएंट्स वगैरह को स्टोर करता है, इंजरी को प्रिवेंट करता है, प्रिवेंट इंजरी। कैसे प्रिवेंट करता है इंजरी को? क्योंकि ये टर्जिड और रिजिड होता है। यहाँ पे लिखा होगा, नहीं लिखा है क्या? लिखा तो होगा कहीं ना कहीं, लिखा हुआ है प्रोवाइड टर्जिडिटी एंड रिजिडिटी, ठीक है। टर्जिडिटी और रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। अब इसको थोड़ा फील लो, टर्जिड और रिजिड का मतलब क्या है? तो टर्जिड जैसे आप बलून में पानी भर दो तो टर्जिड हो जाता है, तो वैसे ही तो ये क्या करता है, उससे शॉक इंजरी से इस तरह से उसको प्रिवेंट करने का काम होता है। वाटर बैलेंस मेंटेन करता है, न्यूट्रिएंट स्टोर करता है, और इसको हिंदी में रिक्तिकाएँ बोलते हैं। वैक्यूल्स को क्या बोलते हैं? रिक्तिकाएँ बोलते हैं। खत्म हो गया सब कुछ? नहीं, कुछ बाकी है अभी, कुछ तो बाकी है। एंड वो कुछ क्या है? वो कुछ है, पहले हम टाइप्स ऑफ सेल पढ़ते हैं, उसके बाद सेल डिवीजन, और ये खत्म टॉपिक हमारा। टाइप्स ऑफ सेल में दो तरह की सेल होती हैं, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक क्या होते हैं? ये लोग प्रो होते हैं, बहुत ज़्यादा प्रो होते हैं, मतलब इन लोगों को बहुत सारी चीज़ों की नीड नहीं होती है, बहुत सारी चीज़ों की नीड नहीं होती और छोटे होते हैं। आप ये मान के चलो जीरो पॉइंट वन से लेकर जीरो पॉइंट फाइव माइक्रोमीटर से ये दस से लेकर सौ माइक्रोमीटर तक इनका साइज होता है, यानी बहुत बड़े होते हैं यूकैरियोटिक। यू का मतलब होता है ट्रू और कैरियोट का मतलब होता है न्यूक्लियस, यानी इनमें ट्रू न्यूक्लियस होता है। तो यहाँ पे मत समझो, यहाँ पे आ जाओ तुम, कहाँ पे? यहाँ पे, यहाँ पे आ जाओ, प्रोकैरियोट वर्सेस यूकैरियोट के डिफरेंस पे ध्यान से देखना। ये लेफ्ट साइड में प्रोकैरियोट है, राइट साइड में यूकैरियोट है। इसमें कितनी सारी चीज़ें हैं, इसमें कुछ नहीं है, सिर्फ इक्का दुक्का चीज़ों छोड़ के। यानी कि ध्यान रखिएगा, इसमें हमें सेल ऑर्गेनल्स बहुत सारे देखने को नहीं मिलते हैं, इसमें मिलते हैं। इसमें न्यूक्लियस नहीं है, इसमें न्यूक्लियस है। इसका जो अनडिफाइंड है, अब तुम बोलोगे है तो सर, बेटा ये कहीं पे तुमको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दिख रही है? नहीं दिख रही है तुम्हें यहाँ पे। कहीं पर न्यूक्लियर एनवेलप दिख रहा है, केंद्रक आवरक दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। तो ये अनडिफाइंड न्यूक्लियर रीजन है, अनडिफाइंड। इस, इस अनडिफाइंड न्यूक्लियर रीजन को बोलते हैं न्यूक्लियोइड। क्लियर इतनी बात? न्यूक्लियोइड बोलते हैं। सेल वॉल होगी, ऑब्वियस सी बात है, सेल वॉल तो होगी क्योंकि वही तो होल्ड करके रखेगा, वो नहीं होगा तो सेल कहाँ से हो जाएगा। ये आपका न्यूक्लियोइड हो गया। अब एक चीज़ जो कॉमन होती है प्रो और यूकैरियोट में, वो राइबोसोम होता है। देख रहे हो, तभी यहाँ पे भी राइबोसोम है, यहाँ पे भी राइबोसोम है। तो ये बस एकदम ध्यान से दो चीज़ें बस तुम्हें यहाँ, तीन चीज़ें ध्यान रखनी, बस तीन चीज़ें और कुछ नहीं। इसमें सेल ऑर्गेनल नहीं होते हैं, इसमें होते हैं। इसमें न्यूक्लियस नहीं होता, अनडिफाइंड न्यूक्लियर रीजन को न्यूक्लियोइड बोलते हैं, इसमें होता है। और जो चीज़ कॉमन होती है प्रोकैरियोट और यूकैरियोट में वो राइबोसोम होती है, बस खत्म। अब तुम बोलोगे सेल वॉल भी तो होती है, हैं? तो सेल वॉल वो तो होगी ही होगी, ठीक है, वो तो तुम्हें याद थोड़ी ना करना है, वो तो होगी होगी, वो तो आ, पक्का बात है वो। ये फ्लैगलम क्या है? तो ये पता है जो you prokaryotic होती है हमें कहाँ देखने, ये तो हमें प्लांट्स में भी देखने को मिलेगी, सेल में भी देखने को मिलेगी, यानी काफ़ी वेल डेवलप्ड है ना सेल ऑर्गेनल सारे, यानी कि वेल डेवलप्ड सेल है। प्रोकैरियोट उनमें देखने को मिलेगी जो हमें वेल डेवलप्ड जो हमारे ऑर्गेनिज्म नहीं है, जैसे कि बैक्टीरिया इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है, आप ध्यान से देखें, बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, वही माइकोप्लाज्मा जो सबसे जिसकी छोटी सेल होती है, इसी साइनोबैक्टीरिया को ही हम जानते हैं ब्लू ग्रीन एल्गे के नाम से। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, इसी को हम ब्लू ग्रीन एल्गे बोलते हैं। ये large complex unicellular multi multi cellular भी हो सकते हैं, यूनिसेलुलर यानी कि एक सेल से मिलकर बने हो सकते हैं, फिर डिफरेंट तरह की सेल से। यूकैरियोटिक अगर बात करें, न्यूक्लियस सब सब कुछ होता है, ठीक है, वो मैंने आपको बता दिया। अब एक चीज़ ध्यान से देखना, वहाँ पे मैंने आपको फ्लैगला कुछ बताया था, देखा था यहाँ पे हम लोगों ने, ये फ्लैगलम। ये फ्लैगलम क्या होता है? तो फ्लैगलम वो चीज़ होती है जो इन यूकैरियोट्स सॉरी प्रोकैरियोट्स को, यानी कि मेनली बैक्टीरिया को क्या करते हैं, ये ये इनको मोटिलिटी प्रोवाइड करते हैं, यानी कि इनको चलने फिरने में हेल्प करते हैं, ठीक है। जो फ्लैगलम होते हैं इनको चलने फिरने में हेल्प करते हैं। ये रहा आपका फ्लैगलम। इसके स्ट्रक्चर से बहुत क्वेश्चन आए हैं 2022 के CGL में और CGL 2023 में, और बाकी भी जो SSC के एग्जाम्स होते रहे हैं, ठीक है। कोई डिफरेंस नहीं होता, आपको पहले ही बता चुका हूँ, चाहे CGL हो, CHSL हो, CPO, MTS हो, ठीक है, जीके में कोई ऐसे डिफरेंस नहीं है। इसके तीन पार्ट याद रखने हैं, एक तो ये जिसको बेजल बॉडी बोलते हैं, एक ये जो फिलामेंट हो गया इस तरह से, इन दोनों को जो कनेक्ट करके रखता है, this part is known as hook. ये basal body, hook and this filament, बस तीन पार्ट इसका याद रखने, बात खत्म। अब आते हैं लास्ट पार्ट पे, and that is cell division, यानी कि कोशिका विभाजन पे। अच्छा, इसके कोशिका विभाजन के चार फेज होते हैं। ये चार फेज क्या होते हैं? G one, S O, S phase और जी टू और एम। तो इस तरह से चलता है। देखो, सबसे पहले तो जी वन फेज आएगा जहाँ पे सेल की ग्रोथ होगी, देन आएगा एस फेज जहाँ पे डीएनए सिंथेसाइज होगा, देन आएगा आपका जी टू फेज जहाँ पे प्रिपरेशन होगी फॉर दी सेल डिवीजन, जो कि हमारा लास्ट स्टेप है, लास्ट स्टेप है, लास्ट स्टेप है कौन सा? एम। एम मतलब माइटोसिस, यानी सेल डिवाइड हो गया। समझे आपको? पहले जी वन हुआ, ग्रोथ हुई सेल की, देन क्या हुआ? डीएनए सिंथेसाइज हुआ, देन क्या हुआ? देन ग्रोथ हुई, मतलब सॉरी प्रिपरेशन हुई सेल डिवीजन के लिए, और यहाँ पे सेल डिवाइड हो गया, लास्ट स्टेप वही लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, फेज हो गए। इस पे भी खूब क्वेश्चन बने हैं। सेल डिवीजन के अगर टाइप्स की अगर बात करें तो दो टाइप होते हैं, माइटोसिस और मायोसिस। माइटोसिस ये सोमैटिक सेल्स में एग्जिस्ट करता है। What are somatic cells? तो वो सेल जो सेक्स सेल्स नहीं होती, जो सेक्स में इन्वॉल्व नहीं होती, उनको सोमैटिक सेल्स बोलते हैं, और जो सेक्स में इन्वॉल्व होती है उनको जर्म सेल्स बोलते हैं।
मेयोसिस होती हैं ये। यहाँ पे माइटोसिस में एक पेरेंट सेल दो डॉटर सेल में कन्वर्ट होती है या फिर डिवाइड होती है। मायोसिस में एक पेरेंट सेल चार डॉटर सेल में, पहले दो डॉटर सेल, देन फर्दर ये दो दो में डिवाइड होती हैं, यानी कि अल्टीमेटली अगर हम देखें तो चार डॉटर सेल्स निकल के आ रही हैं। ये आपको डाइप्लॉइड में, मतलब यहाँ पे डाइप्लॉइड देखने को मिलेगा और यहाँ पे हैप्लॉइड। ये डाइप्लॉइड और हैप्लॉइड होता क्या है? डाइप्लॉइड हमेशा सोमैटिक सेल्स में देखने को मिलता है। डाइप्लॉइड का मतलब ये होता है दो सेट ऑफ क्रोमोसोम्स, दो सेट ऑफ क्रोमोसोम्स। हैप्लॉइड का मतलब होता है only one set of chromosome, ठीक है, वही एक्स एक्स या एक्स वाई, याद आ रहा है? जर्म सेल एक्स एक्स और एक्स वाई, फीमेल में आपका एक्स एक्स और मेल में एक्स वाई। यहाँ पे क्या होते हैं, यहाँ पे आपको डाइप्लॉइड यानी कि पेयर्स में दो सेट देखने को मिलते हैं क्रोमोसोम के। क्लियर इतनी बात, खत्म हो गया पूरा चैप्टर, ठीक है। अब एक बार हम इसको थोड़ा सा देख लें, कुछ छूट तो नहीं रहा, सारी चीज़ें हो गई। सेंट्रोसोम छूट रहा है थोड़ा सा। सेंट्रोसोम क्या होता है? तो अभी जो मैं क्रोमोसोम आपको पढ़ा रहा था उसका इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन मेंटेन रखना डॉटर सेल्स में क्रोमोसोम का, वो सेंट्रोसोम का फॉर्मेशन का मेन काम होता है। और ये जो ध्यान रखना यहाँ पे एक चीज़, एंड दैट इज़ ये जो माइक्रोट्यूब्यूल्स दिख रहे हैं आपको, माइक्रोट्यूब्यूल्स, इसको ऑर्गेनाइज करने का, ये ऑर्गेनाइज्ड है यहाँ पे, तो इसको ऑर्गेनाइज करने का काम होता है सेंट्रोसोम का, यानी कि these are microtubules organising centre. खत्म बात। And the last part is this peroxisome. Peroxisome जो है ऑक्सीडेटिव क्रिस्टल्स को जनरेट करता है, ऑक्सीडेटिव क्रिस्टल्स को जनरेट करता है। और ये ऑक्सीडेटिव क्रिस्टल्स करते क्या हैं, ये ऑक्सीडेशन कर देते हैं उन चीज़ों का जो सेल में नीड नहीं होती है, जैसे फॉर एग्जांपल हाइड्रोजन पर ऑक्साइड, इसको ऑक्सीडेशन करके बोलेगा चल निकल, अपशब्द बोल देगा बाद में कुछ, ठीक है। तो हाइड्रोजन पर ऑक्साइड जो होता है इसको ऑक्सीडेशन करके निकाल देता है, तो ऑक्सीडेटिव क्रिस्टल्स के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व होता है। ख़त्म हो गया सर आपका चैप्टर। अब आप इससे वैसे अगर कहीं से क्वेश्चन लगाना चाहते हैं तो आप लगा सकते हैं, बाकी तो मैंने आपसे अपने साइड से इसको ख़त्म करवा दिया है। अब हम क्या करेंगे, अगला जो चैप्टर होगा दैट वुड बी टिश्यूज़, ठीक है, टिश्यू होगा हमारा। कोशिश मैं करूँगा प्लांट टिश्यू और एनिमल टिश्यू एक ही लेक्चर में ख़त्म हो जाए तो ठीक है, क्योंकि या तो नहीं होगा तो फिर प्लांट टिश्यू एक लेक्चर में कर लेंगे और एक में एनिमल टिश्यू कर लेंगे, ठीक है। थोड़ा टाइमिंग का भी ऊपर नीचे हो सकता है, थोड़ा सा उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करिएगा, बिकॉज, अ, मेरे लिए भी है क्या ना कि अभी ये मैंने मतलब हमारा भी पहला दिन है ये सीरीज़ स्टार्ट करा है, तो थोड़ा सा टाइमिंग मुझे भी एडजस्ट करना पड़ेगा सो दैट कि, अ, डिस्टर्बेंस ना हो, सेम दिन आपके सेम टाइम पे क्लास जाए, ठीक है। तो बाकी लेक्चर कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, है ना। फीडबैक इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लाइक वाइक करिएगा नहीं करिएगा वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। एंड इसका जो Mind मैप है वो आपको PARMAR SSC Telegram Channel पे मिल जाएगा, ठीक है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। एंड आई वुड रिक्वेस्ट कि जो क्विज ग्रुप है उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भी ज्वाइन कर लें, बिकॉज वहाँ पे भी आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते रहें, क्विजेज अटेम्प्ट करते रहें। लेक्चर पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।